नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका MCQ IQ में। मैं आपको आरपीएफ और आरआरबी टेक्नीशियन के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करा रहा हूं और सबसे पहले मैं आपको साइंस के क्वेश्चन कराऊंगा। चलिए शुरू करते हैं, ये सेवंथ पार्ट है। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, the hottest part of the gas flame is known as. Gas flame का सबसे गर्म भाग किसके नाम से जाना जाता है? जो हमारी फ्लेम होती है ना, वो तीन पार्ट में डिवाइड होती है। तो पहला पार्ट होता है वो हॉटेस्ट पार्ट होता है किसी भी फ्लेम का, उसको हम नॉन लुमिनस जोन और हम ब्लू जोन बोलते हैं। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ब्लू जोन या नॉन लुमिनस जोन बोलते हैं। सेकंड जो पार्ट होता है मॉडरेट हॉट होता है वो पार्ट, और लुमिनस जोन को हम येलो जोन भी बोलते हैं। तो जो येलो पार्ट है फ्लेम का वो लुमिनस जोन है और ये मॉडरेट हॉट होता है, और जो ब्लू पार्ट है वो नॉन लुमिनस जोन है जिसको हम ब्लू पार्ट बोलते हैं, और ये हॉटेस्ट पार्ट होता है किसी भी फ्लेम का। लास्ट में आता है जो ब्लैक पार्ट होता है फ्लेम का, उसको हम डार्क जोन बोलते हैं, और डार्क जोन को ब्लैक जोन भी बोलते हैं क्योंकि ये ब्लैक कलर का होता है। तो देखिए क्वेश्चन में पूछा है जो हॉटेस्ट पार्ट होता है उसको क्या बोलते हैं, तो उसको हम ब्लू जोन बोलते हैं। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, temperature of distant luminous body can be determined by. दूर के चमकीले निकायों का तापमान किससे निर्धारित किया जा सकता है? देखिए कोई भी चीज अगर चम, चमकीली है या चमकती है तो वो किस लिए, किसकी वजह से होती है? वो टेम्परेचर की वजह से होती है। तो जब टेम्परेचर की बात आएगी तो जो लुमिनस बॉडी का टेम्परेचर होता है वो किससे हम डिटरमाइन करते हैं, तो वो हम पायरोमीटर से डिटरमाइन करते हैं। इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी। देखिए एग्जाम में दो दो ऑप्शन आ सकते हैं, एक पायरोमीटर आ सकता है और एक पायहेलियोमीटर आ सकता है। तो ये दोनों ऑप्शन, ये दोनों चीज एक ही काम करती है, ये टेम्परेचर मेजर करती है, डिटरमाइन करती है स्टार और सन का। तो याद रखो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, energy travel from sun to earth by which of the following method. ऊर्जा सूर्य से पृथ्वी तक निम्नलिखित में से किस विधि से यात्रा करती है? तो देखिए मैं बहुत बार बता चुका हूं आपको, जो हमारे सन से लेकर रेज आती है अर्थ तक वो रेडिएशन की वजह से आती है। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी रेडिएशन। कंडक्शन काय में होता है? सॉलिड जो चीजें होती हैं उसमें होता है कंडक्शन। इंसोलेशन किसमें होता है? तो जो हमारी इनकमिंग सोलर रेडिएशन होती है ना, इनकमिंग सोलर रेडिएशन, उसको हम बोलते हैं इंसोलेशन। ऑप्शन फोर देखते हैं, मॉड्यूलेशन। जो हमारी फ्रिक्वेंसी होती है ना, फ्रिक्वेंसी में यूज होता है मॉड्यूलेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, heat of the reaction does not depend upon. किसी अभिक्रिया की ऊष्मा निर्भर नहीं करती। इसका करेक्ट आंसर है path by which final product is obtained. इसका correct answer option B. Next question है, the first law of thermodynamics. ऊष्म प्रवैगिकी का पहला नियम साधारणतः कौन सी अवस्था है? फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स किस पर डिपेंड करता है? The law of conservation of energy को बोलते हैं फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स। इसका correct answer option B. Law of law of conservation of energy में क्या क्या होता है? इसका मतलब होता है जो एनर्जी होती है हमारी, एनर्जी क्रिएट भी नहीं होती और वो डिस्ट्रॉय भी नहीं होती। ठीक है, याद रखो जो हमारी एनर्जी होती है वो क्रिएट भी नहीं हो सकती और वो डिस्ट्रॉय भी नहीं हो सकती। फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स में ये दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, at the upper atmosphere an astronaut feel. ऊपरी परमाणु मंडल में एक अंतरिक्ष यात्री महसूस करता है। देखिए ये है प्लेन एरिया। प्लेन एरिया जिस जगह आप रहते हो, मतलब जो हमारी लैंड सरफेस है उसमें आप रहते हो, और उससे अगर आप ऊपर की ओर जाओगे, ठीक है, माउंटेन माउंटेन वगैरह और क्लाउड की ओर जाओगे तो क्या होता है, टेम्परेचर कम होने लगता है। टेम्परेचर कम होने लगता है, टेम्परेचर कम होगा तो कूलिंग बढ़ेगी। ठीक है।
टेम्परेचर कम होगा तो कूलिंग बढ़ेगी। देखिए क्वेश्चन में क्या पूछा है, जो हमारा एस्ट्रोनॉट होते हैं उनका अपर एटमॉस्फेयर कैसा होता है, तो मैंने आपको बताया जैसे ही आप ज़्यादा ऊपर की ओर जाओगे तो कूलिंग बढ़ने लगेगी। तो ए, तो एस्ट्रोनॉट तो बहुत ऊपर हैं, तो एस्ट्रोनॉट कैसा फील करेंगे, एक्सट्रीमली कूल फील करेंगे, ठीक है। बहुत ज़्यादा कूलिंग, बहुत ज़्यादा ठंड लगेगी एस्ट्रोनॉट को। इसका correct answer option C. Next question है, night are the cooler in the desert than in the plain because. मैदान इलाकों की तुलना में रेगिस्तान में रेत ठंडी होती है क्योंकि, देखिए डेजर्ट में क्या होता है, डेजर्ट में सैंड प्रेजेंट होती है, ठीक है। सैंड जो है ना लो स्पेसिफिक हीट होती है सैंड में, तो सैंड क्या करती है, हीट इजली लूज कर देती है सैंड। तो लो स्पेसिफिक हीट की वजह से जो सैंड होती है वो गर्म भी जल्दी होती है और वो ठंडी भी जल्दी होती है। देखा होगा आपने दिन के समय क्या होता है, जो सैंड होती है हमारी रेत होती है बहुत गर्म हो जाती है, और रात के समय आप अगर रेगिस्तान वगैरह गए होंगे तो रात के समय यही जो रेत होती है ना हमारी, वो बहुत जल्दी ठंडी हो जाती है। तो लो स्पेसिफिक हीट की वजह से सैंड ऐसा कर पाती है। और मैंने आपको एक और क्वेश्चन बताया था इससे रिलेटेड, जो हमारा वाटर होता है ना, वाटर में हाई स्पेसिफिक हीट होती है, ठीक है। वाटर की क्या होती है, वाटर की हाई स्पेसिफिक हीट होती है। हाई स्पेसिफिक हीट की वजह से अगर हम पानी को गर्म करेंगे, ठीक है, पानी को गर्म करेंगे तो पानी क्या करेगा, टाइम टेकिंग प्रोसेस है, ठीक है ना। पानी गर्म होने में टाइम लगाएगा ना, पानी को गर्म करोगे आप तो वो टाइम टेकिंग प्रोसेस है, मतलब बहुत टाइम लगाएगा क्योंकि उसकी हाई स्पेसिफिक हीट है। और आप उसको ठंडा करोगे तो भी बहुत लेट होगा वो। सैंड के केस में क्या है कि इसकी लो स्पेसिफिक हीट है, वो गर्म भी बहुत जल्दी होती है, वो ठंडी भी बहुत जल्दी होती है। मगर पानी के केस में बिल्कुल अपोजिट है क्योंकि हाई स्पेसिफिक हीट है। अगर आप पानी को हीट दोगे और गर्म करोगे पानी को तो वो बहुत ज़्यादा टाइम लगाएगा, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस में बॉईल होता है पानी, ठीक है। और आप उसको ठंडा करोगे, ठीक है, तो भी वो बहुत ज़्यादा टाइम लगाएगा क्योंकि हाई स्पेसिफिक हीट है। इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन है रेत पृथ्वी की तुलना में अधिक तेजी से गर्म उत्सर्जित करती है। Sand radiant heat more quickly than the earth. इसका correct answer option A. Next question है, the temperature of the body is an indicator of. किसी पिंड का तापमान किसका सूचक है? तो देखिए जो टेम्परेचर ऑफ बॉडी इंडिकेट क्या करता है। अब आप इसका एग्जांपल देखिए, देखिए इसका एग्जांपल देखिए, आपने एक कंटेनर लिया, कंटेनर में क्या रखा, वाटर रखा, वाटर रखा और आपने वो इसको हीट करा। वाटर को आप हीट करोगे तो जो मॉलिक्यूल्स है, जो पार्टिकल्स हैं वाटर के, वो क्या करेंगे, मूवमेंट करेंगे, उसमें मूवमेंट होगा। जब पार्टिकल में मूवमेंट होगा मतलब मोशन होगा, मोशन होगा तो एनर्जी क्रिएट होगी, ठीक है। तो जब भी मोशन में एनर्जी क्रिएट होती है तो वो किस लिए होती है, क्योंकि उसमें काइनेटिक एनर्जी प्रेजेंट होती है, उसकी वजह से। तो याद रखो काइनेटिक एनर्जी की वजह से बॉडी में मूवमेंट होता है। इसका करेक्ट आंसर है option D, the average kinetic energy of the molecules of the body. Option D is correct. Next question है, when water is heated from zero degree to hundred degree Celsius its volume. जब पानी को जीरो डिग्री से हंड्रेड डिग्री तक गर्म किया जाता है तो उसका आयतन कितना होता है, ये मैं आपको बहुत बार बता चुका हूँ। आप जीरो डिग्री सेल्सियस से फोर डिग्री सेल्सियस तक वाटर को हीट करोगे तो क्या होता है, जो डेंसिटी होती है ना वो बढ़ जाती है और जो वॉल्यूम होती है वो कम हो जाती है, क्योंकि मैक्सिमम डेंसिटी होती है 4 डिग्री सेल्सियस में वाटर की। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आप 4 डिग्री सेल्सियस से वाटर को 100 डिग्री सेल्सियस तक हीट करते हो, ठीक है, गर्म करते हो या बॉईल करते हो, तो जो डेंसिटी होती है वो कम होने लगती है और वॉल्यूम हमेशा बढ़ने लगती है। तो याद रखो, पहले जो वॉल्यूम होती है ना वो वाटर की कम होती है जब 0 डिग्री से 100 डिग्री सेल्सियस तक जाओगे आप, और उसके बाद वो इंक्रीज होने लगती है। तो first decrease and then increase, इसका correct answer option D. Next question है, alcohol is more volatile than the water because dash is lower than the water. Alcohol पानी की तुलना में अधिक स्थिर है क्योंकि डैश पानी से कम है। देखिए जो एल्कोहल का बॉइलिंग टेम्परेचर होता है ना, एल्कोहल का बॉइलिंग टेम्परेचर 80 डिग्री सेल्सियस, 80 डिग्री सेल्सियस में एल्कोहल बॉइल हो जाता है, मगर जो वाटर का बॉइलिंग टेम्परेचर कितना होता है, वाटर का बॉइलिंग टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस होता है। अगर आप पानी को उबालोगे तो वो 100 डिग्री सेल्सियस में उबलेगा और जो एल्कोहल है ना वो 80 डिग्री सेल्सियस में ही बॉईल हो जाएगा। तो इसमें क्वेश्चन में क्या पूछा है कि एल्कोहल मोर वॉलेटाइल होता है, बहुत जल्दी उड़ जाता है क्योंकि उसका टेम्परेचर जो बॉइलिंग पॉइंट होता है ना बहुत कम होता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, बॉइलिंग पॉइंट जो होता है ना एल्कोहल का वो कम होता है, जिसकी वजह से जैसे 80 डिग्री टेम्परेचर अपन देते हैं एल्कोहल को तो वो उड़ जाता है, वॉलेटाइल हो जाता है, मगर वाटर का बॉइलिंग टेम्परेचर, बॉइलिंग पॉइंट बहुत ज्यादा होता है। ये सेवंथ पार्ट था जो भी मैं आपको साइंस के क्वेश्चन करा रहा हूँ प्रीवियस ईयर आरपीएफ और आरआरबी टेक्नीशियन के। वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें MCQ IQ को। आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं और इंस्टाग्राम चैनल भी आप हमारा ज्वाइन कर सकते हैं, और इन दोनों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी वीडियो के। Thanks for watching MCQ IQ.